हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अंकित भाटी Rojgar with Ankit channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज जो मुझे समझाना है बोर्ड पर वो है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। एक चीज़ सुनी होगी आपने कि डब्ल्यू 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 क्या है। चार बार बोल दिया तो तीन बार कर लें। तो world wide web full form तो सब लोग जानते होंगे, इसकी फुल फॉर्म लिख भी लीजिएगा, वर्ल्ड वाइड वेब, तीनों डब्ल्यू का मतलब। और आपको पता है इंटरनेट की दुनिया में इसका बहुत रोल है। बहुत लोग तो जानते हैं कि ये इंटरनेट ही है, नहीं ये इंटरनेट नहीं है। आज हम फ़र्क समझेंगे इंटरनेट और डब्ल्यू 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 का कि क्या फ़र्क है आपस में दोनों चीज़ों का, ठीक है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू के बारे में जानने से पहले हमें कुछ चीज़ों को और भी जानना होगा कि वेबसाइट्स क्या है, ये कितने तरह की होती हैं। क्योंकि आपके कोर्स अगर दिल्ली पुलिस की बात करूं तो डब्ल्यू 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 लिखा हुआ है, पर उसके अंतर्गत हमें वेबसाइट्स को जानना होगा, वेब सर्वर्स को जानना होगा, ठीक है, और यू आर एल को जानना होगा। ये सारी चीज़ें ये कोर्स में भी हैं आपके, बिल्कुल सब कुछ। आप रेलवे की बात करेंगे तो क्वेश्चन बिल्कुल बन सकता है, क्योंकि कंप्यूटर है, तो कंप्यूटर से वहाँ भी दो क्वेश्चन आएंगे। चलिए, तो डब्ल्यू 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 उन्नीस सौ नवासी में आविष्कार हुआ, इससे पहले कोई नहीं जानता था वेबसाइट्स को। उन्नीस सौ नवासी में टिम बर्नर्स ली द्वारा ये पहली वेबसाइट बनाई गई थी, ठीक है। चलिए <clears throat> अब वेबसाइट क्या होती है थोड़ा सा हमें जानना होगा कि यह वेब पेजेस, वेबसाइट्स की अगर परिभाषा देखें तो यह वेब पेजेस, वेब पेजेस क्या, देखिए वैसे तो मैं आपको बता दूं कि मान लो मुझे अपना कोई ये बिजनेस है या मान लो कोई ये सेंटर है, रोजगार कोचिंग सेंटर, लोगों को इसकी जानकारी मिल जाए इंटरनेट के थ्रू, वो अपने घर पे बैठे कि भाई क्या फीस है, क्या ये है, कहाँ पे पढ़ता है, कैसा रिजल्ट है, वो सारी चीज़ें उनको घर बैठे जानकारी मिल जाए, ये वेबसाइट होती है कि मैं अपना पूरा डेटा उस पर डाल दूं ताकि सब लोग उसको पढ़ें और अट्रैक्टिव हो जाएं, ठीक है। तो उस तरीके से, पर हमने तो कोई अपनी वेबसाइट बना नहीं रखी, तो वेबसाइट्स का मतलब यही होता है कि भाई उसके बारे में पूरी जानकारी, ठीक है। कोई संस्था अपनी बना ले, कोई कंपनी अपनी बना ले। और कुछ वेबसाइट्स और भी तरह की होती हैं, जैसे अमेज़ॉन है वो भी एक वेबसाइट है, गूगल है वो भी एक वेबसाइट है, ठीक है, यूट्यूब है वो भी एक वेबसाइट है। सब वेबसाइट ही तो हैं जो भी आप इंटरनेट पर देखते हो, सब कुछ वेबसाइट है।
ठीक है। पर कोई फेसबुक है, ये भी एक वेबसाइट है। तो ये बहुत बड़ी बड़ी वेबसाइट हो गई हैं, कुछ बहुत छोटी छोटी हैं। मान लो मैं रोजगार कोचिंग सेंटर की बना दूँ तो बहुत छोटी वेबसाइट होगी, ठीक है। फेसबुक है तो उसका बहुत बड़ा क्षेत्र है। तो फिर जितनी बड़ी वेबसाइट उतना बड़ा वेब सर्वर उनको खरीदना पड़ता है ताकि लोग विजिट करें। कई बार देखते हैं ना वेबसाइट हैंग हो रही है, वो चल नहीं रही है, लास्ट टाइम पे आप फॉर्म में देखते हो तो वेब सर्वर्स अगर बहुत अच्छे हों तो शायद कभी फॉर्म में हैंग भी नहीं होगी, ठीक है। तो उस टाइप का है। तो चलिए जानेंगे हम वेब सर्वर्स को भी थोड़ा सा, पर पहले जान जाइएगा वेबसाइट यह क्या होती है। वेब पेजेस, वेब पेजेस जिस पेज पर लिख दिया है भाई रोजगार कोचिंग सेंटर की इतनी फीस है, इतने बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, जिसमें लिख करके जानकारी दी गई है, वो वेब पेज है, ठीक है। और वो कितने पेज हो सकते हैं एक वेबसाइट में, कितने भी हो सकते हैं जब तक उसकी जानकारी खत्म ना हो, ठीक है, बहुत सारे हो सकते हैं। और वेब पेजेस, और क्या होता है जब आप किसी वेबसाइट के होम पेज को देखते हैं, सबका पहला पेज होम पेज ही होता है, या मेन पेज का हो या होम पेज, जिस पे वेबसाइट खोलते ही उसकी, और वो जो सबसे पहला पेज चमकता है उसको होम पेज कहते हैं कि भाई ये इसका होम पेज है। फिर आप किसी पे क्लिक करते हो, उसके अंदर घुसते चले जाते हो, फिर कहते हैं होम, होम भी लिखा रहता है उस पर, होम पे मतलब मेन पेज पर आ जाओ। तो होम पेज समझ गए ना, उसका पहला पेज या फ्रंट का पेज, ठीक है। चलिए, तो यह वेब पेजेस, पिक्चर्स, वीडियो, आप देखते हैं होम पेजेस पर वीडियो भी, कोई वीडियो का लिंक डाल देगा, कोई पिक्चर्स भी डालते हैं, ऐसे थोड़ी है कि उस पर लिख के ही डाल देगा कुछ भी, तभी तो अट्रैक्टिव लगेगा। उस पर फोटो डाले या वीडियो डाली या कोई ऑडियो डाल दी या कोई एनिमेशन कुछ और भी बना के डाल दिया जिससे वो बहुत अट्रैक्टिव लगे, वही वेबसाइट है। और ये कोई भी चीज़ है, अगर आप क्लिक करते हैं वैसे तो आपका कर्सर ऐसे चलेगा, और इन पे आते ही एक पंजा, हाथ का सा पंजा आ जाता है, समझ जाओ कि ये क्लिक हो सकता है। जब हाथ का पंजा आ जाए ना, कर्सर आप घुमाते हो उसका, ठीक है, माउस का कर्सर घूमता रहता है, बाकी जगह तो तीर सा बना रहेगा, लेकिन जब एकदम पंजा सा आ जाए समझ जाओ कि यहाँ पर ये कोई हाइपर लिंक है। हाइपर लिंक का मतलब क्या है कि ये दूसरे पेज पर लेके चला जाएगा, जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे होम पेज से बाहर निकाल देगा, ठीक है। तो वो सब क्या होते हैं, दूसरे पेज की ओर इशारा करती हैं सारी चीजें, जितनी भी ये चीजें डाली हुई हैं, कि आपको कहीं और ले जाएंगी और फिर दूसरी वेबसाइट पर भी पहुंचा सकती हैं, जिसमें हर एक चीज दूसरे पेजेज या वेबसाइट की तरफ इशारा करती हैं। हर वेबसाइट वेब सर्वर पर होस्टेड होती है। मान लीजिएगा मैं यहाँ पर कोई वेबसाइट बनाऊंगा और मुझे अगर वो सिर्फ ऐसे रखनी है कि बस जानकारी देनी है तो कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं, बस होस्ट कराओ, आपको कोई खर्च पानी नहीं देना, कंटिन्यू। लेकिन अगर आप वेब सर्वर्स खरीदेंगे, आपको ये है कि आपको ऑनलाइन कोर्स भी बेचना है, तो फिर आपको वेब सर्वर्स भी चाहिए, क्योंकि बच्चों का ट्रैफिक आएगा, वो एक साथ उसको खरीदेंगे तो फिर हैंग वगैरह की ना हो तो वो वेब सर्वर्स की फिर ज़रूरत पड़ने लगती है। ठीक है, तो चलिए, तो ये हमें वेब सर्वर्स पर होस्टेड तो करानी ही पड़ती है हर वेबसाइट। मतलब ये समझ लो इंटरनेट की दुनिया में एक प्लॉट खरीदना पड़ता है हर वेबसाइट को एक। जैसे हमें कहीं रहना है आदमी को तो कम से कम एक जगह तो चाहिए, तो जैसे वेबसाइट को कहीं रहना है इंटरनेट की दुनिया में तो उसको एक प्लॉट चाहिए किराए पर, तो उसका किराया वो देता है कि वो मंथली इतना चार्ज या ये जो भी कुछ है। ठीक है, चलिए, तो वो होस्टेड करानी होती है हर वेबसाइट वेब सर्वर्स के पास। वेब सर्वर क्या है? दुनिया की जितनी भी वेबसाइट है सब वेब सर्वर्स पर होस्टेड है। ठीक है, अब वेब सर्वर्स को इंटरनेट से भी कनेक्ट करेंगे हम, वो वेब सर्वर्स ही आपके डब्ल्यू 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 हैं मान लीजिएगा। ठीक है, चलिए, तो वेबसाइट्स के प्रकार। अब वेबसाइट्स कितने तरह की होती हैं? अगर मैं बहुत छोटे दो भागों में बांटूं तो वेबसाइट्स को सिर्फ दो भागों में बांट सकते हैं। एक Static website होती है, एक Dynamic website होती है। Static website तो सिर्फ ये होती है कि मुझे सिर्फ जानकारी देनी है कि रोजगार कोचिंग सेंटर यहाँ चलता है, इतने बच्चे सेलेक्ट हो गए और इतना फीस का स्ट्रक्चर है, ये बात खत्म। पूरी इंफॉर्मेशन उसे पढ़ो और वो की वो ही रहेगी और कुछ नहीं मुझे अपडेट करना। ये तो है Static website, आप कुछ भी अपडेट नहीं कर रहे हैं, बस एक इंफॉर्मेशन डाल दिए, बच्चे आए ना आए, कोई उसे विजिट करे ना करे, कोई फर्क नहीं पड़ता। इसको बोलते हैं Static website. ठीक है, जैसे यहां लिख दिया, यह एक बेसिक वेबसाइट है, यह अधिकतर सिंगल पेज के होते हैं, एक पेज में इंफॉर्मेशन डाल दी। इनका उपयोग केवल किसी कंपनी या संस्था के बारे में जानकारी देना है, किसी कंपनी या संस्था, ये संस्था ही है, कि जानकारी देना है, इसका डाटा बार बार चेंज नहीं होता। ठीक है, हालांकि भाई हमें और भी अट्रैक्टिव बनाना, फीस चेंज हो गई तो वो थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हो, पर बार बार नहीं कि हम रोज ही अपडेट कर रहे हैं डेटा, तो वो स्टैटिक नहीं रह जाएगी फिर वेबसाइट कि आप रोज ही अपना दो दिन में एक दिन में अपडेट कर रहे हो, तो नहीं। ठीक है, फिर वो डायनामिक है। डायनिक मतलब डायनामिक मतलब गति, डायनामिक होता है गतिज। ठीक है, बड़ा डायनामिक आदमी है यार, बहुत ऊर्जावान। तो ये क्या है, स्टैटिक मतलब स्थिर, स्थिर वेबसाइट। डायनामिक, अब डायनामिक पे आता हूं, नाम से स्पष्ट है, ई कॉमर्स में ज़्यादातर आप इसको यूज कर सकते हो। यह एक वेबसाइट लगातार अपडेट किए जाते हैं, जैसे आप देखते हो जितनी बार भी इनको खोलोगे सामने नई चीज मिलेगी, लगातार अपडेट हो रही है। इसका मतलब जितनी बार भी खोलोगे, अगर वो बहुत डायनामिक है तो हर बार नया पेज खुल के आएगा, नई चीज आएगी। मान लो आप अमेज़ॉन खोलने लगो तो जो पहले दिख रहा था अब कुछ और दिखेगा, पहले वो जूता दिख रहा था अब के दूसरा जूता, हो सके कपड़ा दिख जाए, ठीक है। तो जब भी खोलते हो तो वो लगातार अपडेटिंग उसमें चलती रहती है, तो इनको हम डायनामिक वेबसाइट बोलते हैं। इनका डेटाबेस बहुत अधिक होता है, मतलब बहुत सारा उनमें डेटा होता है, सीधी सी बात है। इसका मुख्यतः यूज ऑनलाइन शॉपिंग या बिजनेस पर्पज के लिए किया जाता है, ठीक है। तो ये डायनामिक वेबसाइट होती हैं, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट आदि इसका। अब डायनामिक वेबसाइट और भी हो सकती हैं, जैसे आप मान लो यूट्यूब भी एक डायनामिक वेबसाइट है। आप यूट्यूब खोलो, पहले किसी और की वीडियो दिख रही थी, अब किसी और की आ जाएगी, तो लगातार अपडेशन चलता रहता है, मतलब कुछ ना कुछ गति उनमें चलती रहती है, ठीक है। फेसबुक भी इसका ही हिस्सा हो जाएगा, हालांकि वो सोशल वेबसाइट्स मान सकते हो आप, ठीक है। वीडियो वाली वेबसाइट यूट्यूब मान सकते हो, वो बहुत सारी अलग चीज़ें हैं। वीडियो स्ट्रीमिंग वेबसाइट बोलते हैं हालांकि यूट्यूब को, पर वो सब डायनामिक का एक पार्ट है, ठीक है। चलिए बात समझ में आ गई कि डायनामिक और स्टेटिक में क्या फर्क है। वेबसाइट सिर्फ दो प्रकार की हैं, ऐसे आप याद कर लीजिए। चलो अब मैं आगे आता हूं यू आर एल। जब वेबसाइट्स को जान रहे हैं तो हमें यू आर एल भी जानना चाहिए। कोई भी वेबसाइट्स कैसे होती है, कैसे लिखी जाती है, डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट या एच टी टी पी करके आप देखोगे ना पूरा उसका लिंक, तो वो कैसी होती है पूरी वेबसाइट डॉट कॉम तक पूरा डेट देखते हो, तो वो जो आप एच टी टी पी पूरा देखते हो, वो जो लिखा हुआ है उसको हम यू आर एल बोलते हैं, ठीक है। वही चीज यहाँ लिखी हुई है, ठीक है, उस लिंक को हम यू आर एल बोलेंगे। यू आर एल क्या है, यू आर एल और भी अच्छे से मैं आपको बताऊंगा अब। यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, बिल्कुल अपनी लैंग्वेज में मैंने लिख दिया है इसको कि भाई यू आर एल अगर आप कभी भी इसको पढ़ोगे तो आपको एकदम समझ में आ जाएगा। Uniform resource locator full form बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप समझ लीजिएगा। यूनिफॉर्म मतलब यूनिक चीज है ये एकदम, किसी चीज का लोकेट करने के लिए एक पेज का सिर्फ एक ही यू आर एल हो सकता है दुनिया में, और कोई नहीं है पूरी वेबसाइट्स में। हर, जैसे बोलते हैं ना कि हर आदमी का एक पहचान बनाई है भगवान ने, तो हर पेज की एक पहचान बनाई है वेब सर्वर्स ने, उसको हम यू आर एल बोलते हैं, जो उसका लिंक होगा। मान लो आप जैसे मेरी वीडियोस है, आप पहले जाओगे क्या, अगर कोई शुरू में खोलेगा Rojgar with Ankit चैनल, फिर उसमें जाएगा कि भाई मैथ्स की वीडियो मुझे देखनी है, भाई प्रॉफिट लॉस की पांचवी वीडियो देखनी है, तो वो क्या करेगा, पहले चैनल पे जाएगा, फिर आप मैथ्स की प्लेलिस्ट देखोगे, फिर मैथ्स की प्लेलिस्ट देखने पर उसमें आपको बहुत सारी वीडियो मिलेंगी, ठीक है, तो उसमें फिर प्रॉफिट लॉस चैप्टर पे देखोगे, फिर उसमें पांचवी या चौथी जिस वीडियो पे जाना है उस पे जाओगे। तो अब आपने सीधे पहुंच गए हो अपने काम की चीज पर सीधे।
अब किसी बच्चे को आपको बताना है कि भाई ऐसे ऐसे जाएगा, या तो आप ऐसे बताओगे जैसे आप खुद गए हो, या कोई बच्चा कहेगा भाई मैं इतना नहीं समझ पाऊंगा, मुझे बता डायरेक्ट ये वीडियो खुल जा बस। तो एक तो शेयरिंग का ऑप्शन होता है कि आप उस पर चले जाओ, लेकिन वो कह रहा है नहीं मैं लैपटॉप पे बैठा हूं, मुझे शेयरिंग वेयरिंग का नहीं, मुझे ये बता कि भाई ये दबाना और सीधी ये वीडियो खुल जा। तो फिर आप कहोगे जो यू आर एल होता है ना, जैसे ही आप जो भी वीडियो देख रहे हो कंप्यूटर पे, स्पेशली मोबाइल पे तो आपको नहीं पता चलेगा, तो आपको सबसे ऊपर जो टॉप में एक लिंक होता है उसको अगर आप कॉपी कर लो तो आप सीधा गूगल पे भी उसको एंटर मारोगे ना तो वो सीधी वही वीडियो चल जाएगी। किसी भी कंप्यूटर पे मार देना उसी लिंक को, तो वही वीडियो एकदम चलेगी, क्योंकि हर वीडियो का हर पेज का एक अलग यू आर एल है, उसी को यू आर एल बोलते हैं कि डायरेक्ट वही चीज खुले। तो हर चीज का एक यूनिक बना दिया, तो वो यही है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। लोकेटर जानते हो ना, लोकेट कर देता है चीजों को, एकदम वहीं पहुंच जाता है। समझ में आ गई ना यू आर एल क्या होता है। अब मैं इसको पढ़ लेता हूं। जब हम वेब ब्राउजर, वेब ब्राउजर क्या है, इंटरनेट एक्सप्लोरर, और आप देखते हैं गोल सा क्या गूगल क्रोम बना रहता है, ठीक है, तो या मोजिला फायरफॉक्स, कंप्यूटर में नेट चलाते हो यही तो चीजें हैं आपके पास चलाने के लिए। तो आप देखते हैं भाई मोबाइल पे तो यूट्यूब का हम पे वो है सॉफ्टवेयर, सीधा हम उस पर जाएंगे, ठीक है, यूट्यूब का गोल वाला बटन। लेकिन लैपटॉप पे तो ऐसे जाते हैं, वहां यूट्यूब का सॉफ्टवेयर नहीं है, ठीक है, वहां तो आप पहले किसमें, वेब ब्राउजर में जाओगे, वेब ब्राउजर में से बता चुका हूं, फिर उसमें यूट्यूब ढूंढोगे, जो भी करोगे, पर किसी विशेष पेज या लोकेशन पर उसके एड्रेस को टाइप कर सीधे जा सकते हैं वेब ब्राउजर पर। वही बात कह रहा हूं मैं, गूगल क्रोम पर या कुछ भी हो, कोई भी वेब ब्राउजर हो, उस पर सीधा लिंक टाइप करो, यू आर एल टाइप करो, सीधे उस पेज पर पहुंच जाओगे आप जहां आपको जाना। जैसे भी मैंने वीडियो का एग्जाम्पल आपको दिया था, समझ में आ गई कि नहीं, वही परिभाषा यहां लिखी हुई है, ठीक है। किसी भी विशेष पेज पर जाने के लिए आपको वेब ब्राउजर में डायरेक्ट उसे टाइप कर दो, सीधा आप उसी पेज पर पहुंच जाओगे। आपको बार बार उसमें जाने की जरूरत नहीं, पहले वेबसाइट पे जाओ, फिर इस पेज को ढूंढो, फिर कहाँ है वो, बार बार खो जाएगा। तो कॉपी कर लेते हैं यू आर एल, ताकि जब भी जरूरत पड़ेगी सीधा इस पर मैं आ जाऊंगा वापस, ठीक है। उदाहरण, अब देखो सीधी देसी भाषा में कैसे समझाया। जैसे हमें किसी यूट्यूब चैनल की किसी भी वीडियो पर जाना है तो हम उसका यू आर एल कॉपी करके उसे सीधे गूगल पर डालकर भी, गूगल मतलब सर्च इंजन कोई भी हो आपका, एम एस एन हो, बिंग हो, कुछ भी पर डालकर भी जा सकते हैं। हमें पहले उस चैनल को खोलकर वीडियो ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमें चैनल खोलना ही, ढूंढने की कोई जरूरत नहीं है। हमें ये वीडियो काम की लगी, हमने यू आर एल कॉपी किया, सीधा हम उस वीडियो पे पहुंच गए।
बात समझ में आई यू आर एल क्या होता है? बेसिक समझ में आ गया ना इसका कॉन्सेप्ट क्या है? मेरा मतलब है कि आपको यू आर एल समझ में आना चाहिए, यू आर एल चीज क्या है। अब यू आर एल होता कैसा है, देखो ऐसे अगर आप कभी भी कंप्यूटर पे खोलते हो ना तो आप सबसे ऊपर देखना, जहां गूगल लिखते हो वहां तो टाइप करते हो, एक ऊपर आता रहता है बिल्कुल एक लाइन, तो वो यही है, इस टाइप का आएगा। मान लो H T T P W W dot com ऐसे, फिर यूट्यूब या एक्स एम एल करके X X zero one four six ऐसे भी आ जाता है कई बार। तो उसको समझ जाना कि ये उस फाइल की लोकेशन है, उस पेज की लोकेशन है, यूनिक लोकेशन जो और कहीं नहीं मिलेगी। ये तो हो सकता है बहुत चीज़ों में कॉमन हो, गूगल खुल गया, फिर आगे दिख रहा है यूट्यूब, ऐसे भी दिखता है कई बार, फिर आगे मैथ्स, फिर हो गए आगे और जीरो वन टू, इस तरह से उसकी कोई लॉगिन I D बना दी, ठीक है ना। तो अब ये सब चीज़ें क्या है, ये पूरा एक यू आर एल कहलाएगा, ठीक है। ये क्या होता है, इस यू आर एल में क्या क्या चीजें होती हैं यू आर एल में, वो बता देता हूं। इसको बोलते हैं प्रोटोकॉल। ये हर वेबसाइट में डब्ल्यू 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 लगता ही है, क्योंकि ये वेब सर्वर्स पे ढूंढना है, मतलब पूरी दुनिया के वेब सर्वर्स पे ढूंढना है, इसलिए डब्ल्यू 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 लगा दिया। वर्ल्ड वाइड वेब, सारी वेबसाइट्स में ढूंढा है उसने, ठीक है। आगे है ये domain name. Domain name Yahoo dot com भी हो सकता है, गूगल डॉट कॉम भी हो सकता है, और भी बहुत सारे कुछ हो सकते हैं। तो डोमेन नेम सर्वर बोलते हैं इसको, ठीक है। कुछ भी वेबसाइट हो सकती है, कोई भी सर्च इंजन हो सकता है, ठीक है। तो इसको डोमेन नेम सर्वर, और ये चीज सिर्फ इतनी इतनी बोली जाएगी, डोमेन नेम, ये लग गया डोमेन नेम सर्वर, ऐसे डी एन एस शॉर्ट में इसको बोलते हैं, डी एन एस। ये स्पेशल पेज की लोकेशन कुछ भी हो सकती है, ठीक है, आगे कुछ भी वो हो सकता है, जरूरी नहीं यूट्यूब भी लिखा मिले, आगे एक्स जीरो वन टू ऐसे कोड में भी मिल सकता है, ठीक है। तो तीन चीजें मेन आप याद रखेंगे, तो रहेगा ही world wide web, protocol, domain name server और इसकी स्पेशल लोकेशन पेज की। चलिए, तो पहला यू आर एल उन्नीस सौ इक्यानवे में टिम बर्नर्स ली ने ही खोजा था, जिन्होंने डब्ल्यू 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 वेबसाइट बनाई, क्योंकि यू आर एल भी इनका ही बना होगा जब वेबसाइट ही इनकी थी तो तो जारी किया था। यह यू आर एल ये था, तो एच टी टी पी ये यहाँ पे दो info dot cern dot C H dot ये था, ठीक है, पहला यू आर एल। इसको भी एक नज़र देख लेंगे क्योंकि यू आर एल कोर्स में लिखा है तो it means कुछ भी हो सकता है क्वेश्चन, ठीक है। कुछ अन्य domain name dot G O V dot I N, देखो जैसे डॉट कॉम है ना, ऐसे अन्य नेम और भी हैं। डॉट गॉव भी होता है, गवर्नमेंट की जितनी वेबसाइट होती है डॉट गॉव डॉट इन इस तरह से होती हैं, ठीक है। Dot in, dot N C T, dot N I C, dot O R G, dot com, ठीक है, तो ये dot E D U dot jobs, तो इस तरह के बहुत सारे सर्वर्स हो सकते हैं। वेबसाइट्स के लास्ट के नाम है, डॉट कॉम लगता है ना बहुत सारी वेबसाइट्स, तो सबसे ज़्यादा तो ये यूज़ होता है, पर डॉट ओ आर जी भी होता है बहुत सारी वेबसाइट्स में यूज़, ठीक है। एस एस सी की भी है, S S C dot O R G dot in, तो इस तरह से करके, ठीक है। दिल्ली पुलिस की है, Delhi police dot nic dot in, dot in आ गया उसमें, है ना। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं सब वेबसाइट्स में यही चीज़ यूज होती है। एजुकेशनल वेबसाइट्स में डॉट ई डी यू आ जाता है ज़्यादातर, ठीक है। चलिए, तो डोमेन नेम समझ गए ना क्या होता है, जिसमें बाद ये डॉट के बाद की चीज लास्ट में, ये डोमेन नेम कहलाता है। और अगर हम कहें ये डोमेन नेम सर्वर हो गया, D N S, Google dot com, Yahoo dot com, ये पूरा डोमेन नेम सर्वर। चलिए आगे बात करते हैं डब्ल्यू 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 को कुछ इस तरीके से आप एक डायग्राम के माध्यम से इंटरनेट का डब्ल्यू डब्ल्यू का कनेक्शन समझिए। वो कनेक्शन मैं आपको बताने वाला हूं कि इंटरनेट क्या होता है और डब्ल्यू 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 क्या होता है। तो आप ये समझिएगा, थोड़ी जगह कम थी इसलिए छोटा छोटा बनाया है। जैसे देखिए ये जो है, <clears throat> मान लो हमारा मुंबई शहर है, ये दिल्ली शहर है, ये अमेरिका का वाशिंगटन डी सी हो गया, ये ऑस्ट्रेलिया का कैनबरा हो गया। तो मैंने मान लिया पूरा विश्व ऐसे जुड़ा हुआ है। तो ये हर शहर हर शहर में ये कंप्यूटर लगे हुए हैं जिनमें इंटरनेट कनेक्ट है सब में आपस में। अगर ये शहर के अंदर ही रहे इंटरनेट और बाहर इसका कनेक्शन ना हो इस शहर से, तो इसको हम बोलते हैं इसके अंदर ही अंदर सारे कंप्यूटर कनेक्ट है, तो ये इंट्रानेट बोला जाता है। इंट्रानेट, इंटरनेट और इंटरनेट इंट्रानेट में फर्क बता रहा हूं आपको। शहर के अंदर जितने भी, या कोई कंपनी हो सकती है, कंपनी के अंदर जितने भी सिस्टम जुड़े हुए हैं वो इंट्रानेट है, अगर उनका कोई बाहर से कनेक्शन नहीं है तो ठीक है। कोई शहर के सारे कंप्यूटर जुड़े हुए हैं, बाहर से कनेक्ट नहीं है, इंट्रानेट है। पूरे देश के कंप्यूटर एक साथ जुड़े हुए हैं, बाहर से कनेक्शन नहीं है, इंट्रानेट है। बात समझ में आएगी। अब अगर उसको विश्व से जोड़ दें, सारे विश्व के कंप्यूटरों से जोड़ दें, तो वो इंटरनेट बन जाता है, ठीक है। तो देखिए वही नेटवर्कों का नेटवर्क, तभी तो बोलते हैं ये नेटवर्क है, इनका नेटवर्क उससे जोड़ दिया तो नेटवर्कों का नेटवर्क इंटरनेट, ठीक है। सेम चीज यहां देखो, ये बी शहर के ऐसे ही जोड़ रखे हैं, ये सी शहर के, ये विश्व के शहर हैं पूरे, ठीक है। अगर हम इनका आपस में कनेक्शन कर दें सारे शहरों को, तो ये क्या बोला जाएगा, इंटरनेट। इंटरनेट समझ में आ गया क्या है, ये चीज इंटरनेट है। क्लियर है? विश्व के सारे कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़ गए कि नहीं, पूरे विश्व के, ठीक है। अब मैं बात करता हूं डब्ल्यू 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 की।
डब्ल्यू डब्ल्यू क्या है? डब्ल्यू डब्ल्यू वेबसाइट्स है, जितनी भी वेबसाइट्स है सब किस पर होस्टेड होती है? वेब सर्वर पर। ये वेब सर्वर है किसी एक शहर का वेब सर्वर, एक शहर में बहुत सारे वेब सर्वर हो सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी वेबसाइट्स हो सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब ये शहर की भी जरूरत नहीं है, एक, एक साथ भी हो सकते हैं, एक कंपनी में भी दो दो तीन तीन वेब सर्वर्स हो सकते हैं, ठीक है। तो ये वेब सर्वर्स हैं, ये आपस में कनेक्ट हैं। मान लीजिए वेब सर्वर्स, इस पे जानकारी नहीं है तो इससे ले लेगा, इससे नहीं है तो इससे ले लेगा, इस तरीके से वेबसाइट्स यहाँ वेब सर्वर्स पर। ऐसे ही ये दूसरे शहर में रखा हुआ है, कहीं और नेटवर्क, वहां पर बहुत सारी वेबसाइट इन वेब सर्वर्स पर रजिस्टर्ड है, होस्टेड है। तो ठीक है, उन्होंने यहाँ प्लॉट ले रखा, कोई बात नहीं, तो यहाँ पे हो गया। ये भी वेब सर्वर्स हो गए, ये अलग जगह के वेब सर्वर्स हो गए, ये भी अलग जगह के हो गए, ये भी अलग जगह, सब आपस में वेब सर्वर्स कनेक्टेड हैं सारे, ठीक है। और वेब सर्वर्स का मतलब सारी वेबसाइट्स इनके अंदर हैं दुनिया की। गूगल क्या सर्च करता है, अगर गूगल पे आप सर्च कर रहे हैं कि भाई दिल्ली पुलिस के बारे में बताओ, तो दिल्ली पुलिस के बारे में जानकारी ऐसे ही नहीं डाली हुई है, वो वेबसाइट्स के थ्रू डाली गई है। तो वो सारी जानकारी इनके अंदर छिपी हुई है, इनके अंदर नहीं छिपी तो यहां है कोई भी जानकारी वेब सर्वर्स के ऊपर, ठीक है। तो अब क्या है, ये आपस में कनेक्टेड है और इनको फिर ऐसे कनेक्ट कर दो। अगर इन सारे वेब सर्वर्स को आपस में कनेक्ट कर दिया तो इसको कनेक्शन को बोलते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। बात समझ में आई क्या है? सारे वेब सर्वर्स आपस में कनेक्टेड हो गए, समझ लो डब्ल्यू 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 बन गया, ठीक है। <clears throat> Internet, अब इसका कनेक्शन हमने जोड़ दिया इसका इससे, समझ लो ये बिजली के तार हैं, सब में लोहे की चीज है। अगर इसका इससे कनेक्शन तो सबका हो गया आपस में कि नहीं हो गया? तो सारे इंटरनेट सारी वेबसाइट से कनेक्टेड हो गए इंटरनेट। अब हम क्या करते हैं, गूगल है हमारे पास, सर्च इंजन है या कोई वेब ब्राउजर है, उस पर हमने सर्च इंजन डाला, गूगल खुल गया। गूगल पे अब हम क्या करते हैं, हम एक सर्च करते हैं कोई भी चीज। मान लीजिए हम सर्च करते हैं अंकित भाटी, ठीक है, अपने आप को ही सर्च करते हैं। यहां पे सर्च किया तो अब ये क्या करेगा कि भाई इस पे सर्च करेगा तुरंत। आपको, आप कोई से एक कंप्यूटर पे बैठे हो, इनमें से ये कंप्यूटर है, ये कंप्यूटर ही तो थे मैंने बताया, तो इस कंप्यूटर पे बैठे हो तो ये क्या है, एकदम कनेक्शन भेजेगा। ये सब कनेक्ट है, ये कनेक्ट है, जहां कनेक्शन है यहां भेजा। तो भाई इसने अंकित भाटी, क्योंकि इनमें रजिस्टर्ड है, इनमें नहीं है, ये तो नेट है, ये तो लोग यूज कर रहे हैं इनको तो, ठीक है। तो वो क्या एकदम यहां भेजेगा और सबको स्कैन करना शुरू, कहां कहां अंकित भाटी है सब है।
जिसको मैंने आपको बताया भी था कि ये इंडेक्सिंग, रैंकिंग, सब कुछ मैंने आपको बताया था। वो यही काम होता है कि अंकित भाटी को कि कौन सा ज़्यादा फेमस है उसको ढूंढ लेगा कि भाई ये रहा अंकित भाटी, नीचे और भी लिंक आ जाएंगे अंकित भाटी के, अंकित भाटी फेसबुक, अंकित भाटी यूट्यूब, बहुत सारी चीज़ें अंकित भाटी के अलग अलग मिल जाएंगे। जो जितना फेमस है उसको उतना ही ऊपर ये दिखाता है, इस टाइप का, ठीक है। ये इसमें इस तरीके से चलता है सर्च इंजन्स में, अपने हिसाब से वो लोकेट करता है, लॉग लगाता है, एल्गोरिथम लगाता है, जो भी है उसको इंडेक्स बना के आपके सामने पेश करता है। तो ये सब चीजें चलती हैं इस तरीके से कनेक्टेड है, ठीक है। ये सारे स्कैन करने पर तब रिजल्ट देते हैं गूगल सर्च इंजन। तो आपने देखा कि हमने इंटरनेट से कोई बात पूछनी है तो वो वेब सर्वर से क्यों कनेक्ट होती है, कैसे कनेक्ट होती है। तो इंटरनेट अधूरा है अगर डब्ल्यू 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 ना हो, और डब्ल्यू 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 भी होके क्या करेंगे अगर उनसे डायरेक्ट कोई बात पूछिए, नहीं, ये जुड़ेंगे इंटरनेट के थ्रू ही, आप डायरेक्ट इनसे कुछ पूछ ही नहीं सकते, ये इंटरनेट के थ्रू ही जुड़ेंगे, ठीक है। <clears throat> तो यही इससे सब कुछ कनेक्ट इस तरीके से होता है। तो आप समझ रहे हैं दोनों एक दूसरे पर पूरी तरह डिपेंड हो गए हैं, डब्ल्यू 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 भी और इंटरनेट भी, ठीक है। अब वो सारी बातें साधारण शब्दों में मैंने लिख दी है, जो चीज बोली है वो यहां पर छाप दी है। डब्ल्यू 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 तथा इंटरनेट, <clears throat> राइटिंग हो सकता है थोड़ी सी गंदी हो, हो सकता है आपको दिखता भी कम हो, पर समझाने में पूरा लठ गाड़ देते हैं। कोशिश ये है कि भाई आप समझ जाओ बस, और पी डी एफ में आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। आपको नहीं भी दिख रहा है तो टेंशन नहीं है उस बात की, क्योंकि पी डी एफ मिल जाएगी, बस आपको समझना है गौर से। तो डब्ल्यू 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 तथा इंटरनेट दोनों एक दूसरे पर निर्भर हैं। वही बात जो अभी मैंने बताया, कैसे निर्भर है, एक चीज का कनेक्शन हटा, इंटरनेट इंटरनेट ही रह जाएगा, कुछ भी नहीं सर्च कर पाएगा अगर ये कनेक्शन नहीं है तो, ठीक है। एक दूसरे पर निर्भर हैं और पूरी तरह से जुड़े हुए हैं, ठीक है। डब्ल्यू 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 एक विशाल सूचनाओं का डेटाबेस होता है। डब्ल्यू डब्ल्यू क्या है? ये सारी सूचनाएं तो भरी पड़ी हैं इनमें। वेबसाइट मतलब क्या है? सूचना, ठीक है। तो सूचनाओं का डेटाबेस है, वेब सर्वर्स का डेटाबेस है, आप ऐसे कहिए। तथा हर सूचना, हर वेब सर्वर एक दूसरी सूचना से जुड़ा हुआ है, हर वेब सर्वर एक दूसरी वेब सर्वर से जुड़ा हुआ है। मतलब ये हो गया जो सर्च इंजन व इंटरनेट के माध्यम से हम तक पहुंचती है। सर्च इंजन कोई भी सूचना, यही तो बोला है कौन से सूचना से जुड़ा हुआ है और वो सूचना हम तक कैसे पहुंचती है, सर्च इंजन और इंटरनेट, इंटरनेट मतलब वेब ब्राउजर कोई भी, के माध्यम से वो सूचना हम तक पहुंचती है। यही बात बोली है, ये यहां लिख दी है साधारण शब्दों में बिल्कुल, ठीक है। <clears throat> अब मैं समझता हूं कि डब्ल्यू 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 से कोई भी क्वेश्चन आया कि पहले डब्ल्यू डब्ल्यू का आविष्कार किसने किया, वेबसाइट कौन सी थी, यही थी वेबसाइट भी, ठीक है, यू आर एल क्या होता है। एक चीज होती है <clears throat> जो मैंने यहाँ छोड़ी है, हाइपरलिंक। वो क्या है? हाइपरलिंक यही है कि जिस लिंक पर क्लिक करें और वो दूसरे पेज पर हमें खोल दे जाके। मतलब आप देखते हैं ना किसी किसी पेज पे वो ब्लू ब्लू सा बना रहता है, क्योंकि जिस पर क्लिक हो सके। ऐसा थोड़ी है कि आप हर शब्द पे क्लिक कर सको। हाँ, कुछ किसी शब्द को एकदम ब्लू सा कर देता है वो, इस पे क्लिक करते ही वो दूसरे पे पहुंच गया, समझ लो ये हाइपरलिंक है। फिर हाइपरलिंक क्या है? जहां पर क्लिक किया जा सके। कर्सर न्यू चल रहा है, ठीक है, और जैसे ही पंजा सा बना आ जा, समझ लो यही हाइपरलिंक है, क्योंकि उस पर क्लिक हो जाएगा। बात समझ में आ गई कि हाइपरलिंक क्या होता है? बस यही हाइपरलिंक है। ठीक है भाई, उम्मीद करता हूं ये बात एकदम से क्लियर से आपको समझ में आ गई होगी। चलो अब आगे का काम करते हैं।